नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि हमारा चेहरा बहुत ज़्यादा खिला खिला साफ़ सुथरा दिखे, हमारे चेहरे पे कोई भी दाग धब्बे के निशान ना हो, चेहरे पे कोई स्कार ना हो, कोई अनइवन टोन ना दिखे, हमारी आंखों के नीचे कोई भी काले घेरे या पफीनेस या उनमें कोई स्वेलिंग जैसी कोई भी चीज़ ना दिखे, हमारा चेहरा बहुत ही खिला दिखे। लेकिन दोस्तों, आजकल का जो लाइफस्टाइल हमारा हो गया है या हमारा जो सराउंडिंग में पोल्यूशन लेवल है, सन रेजेज इतनी जो ख़राब हो गई, इनमें इतनी ज़्यादा ख़राब यूवी रेजेज हैं जो हमारी स्किन को बहुत डैमेज करती हैं, हमारे खाने पीने का जो तरीका है, स्ट्रेस लेवल है, घंटों मोबाइल और कंप्यूटर का प्रयोग है, ये सारी चीज़ें हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा डैमेज करती हैं, जिसके वजह से हमारी स्किन में आए दिन एक्ने पिंपल निकलते हैं, आंखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं, आंखों में सूजन देखने को मिलने लग जाती है, आपको बहुत ज़्यादा ऐसे पिगमेंटेशन, अनइवन टोन देखने को मिलती है और हम बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट होने लगते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है हमारी स्किन के साथ। दोस्तों, आज मैं बताऊंगी इसके ही कुछ कारण के बारे में कि ये क्यों हो रहा है, साथ ही साथ कुछ ऐसे नेचुरल तरीके के बारे में बताऊंगी कि इसको आप घर में ही बहुत अच्छे से ठीक करके अपनी स्किन को बिल्कुल खिला खिला बना सकते हैं। तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम सबसे पहले ये जानते हैं कि हाइपर पिगमेंटेशन किसको कहते हैं। दोस्तों, हमारी स्किन में जो मेलानोसेल्स होती हैं उनका काम होता है हमारे शरीर में मेलेनिन का निर्माण करना। ये मेलेनिन ही जिम्मेदार होते हैं हमारे शरीर में कलर यानी कि रंग के लिए। जिनमें मेलेनिन ज़्यादा पाया जाएगा वो डार्कर कलर के होंगे, जिनमें कम होगा वो लाइट शेड्स के होते हैं। तो कुछ लोगों में बिकॉज ऑफ सम रीज़न या किन्हीं कारणों की वजह से मेलानोसेल्स हैं उनका प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है, जिसके वजह से उनके जो फेस पे या बॉडी के अन्य पार्ट पे भी उनकी अनइवन टोन देखने को मिलने लगता है, क्योंकि किस पर्टिकुलर पार्ट पे मेलेनिन ज़्यादा बन गई है, किसी में कम बनी है, तो उस पर्टिकुलर जोन पे आपको कलर वेरिएशन देखने को मिलेगा, आपको वहाँ पे डार्क स्किन देखने को मिल सकती है। अब इसके पीछे बहुत सारे कारण हो सकते हैं। आ, मैं कुछ जो मेन कारण है वो आपको बता देती हूँ। एक है कि आपको आपका जो सन एक्सपोजर है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि सन एक्सपोजर में जो मेलेनोसाइट सेल्स हैं उनका प्रोडक्शन बढ़ जाता है, जिसकी वजह से मेलेनिन ज़्यादा बनने लग जाता है। दूसरी कंडीशन होती है आप बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन में एक्सपोज होते हैं। थर्ड पॉसिबिलिटी है कि आपका जो लाइफस्टाइल है वो ऐसा है कि आपका खाने पीने का तरीका बहुत ख़राब है, आप बहुत ज़्यादा बाहर के फूड खाते हैं, बहुत ज़्यादा आप डिहाइड्रेटेड रहते हैं, मीन्स पानी आप बहुत लंबे समय तक स्किप करते हैं, ऐसे कॉस्मेटिक का प्रयोग करते हैं जो स्किन इरिटेट करता है, बहुत सारी ऐसी दवाएं हैं जिनके प्रयोग से आपके मेलेनोसाइट सेल्स बहुत ज़्यादा बन जाती हैं, मेलेनिन बढ़ जाती है, जिससे पिगमेंटेशन फेस पे बढ़ जाता है। बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जैसे कि लीवर डिसफंक्शनिंग में भी ऐसा होता है कि आपको स्पॉट्स आ जाते हैं जिसको लीवर स्पॉट्स बोलते हैं। थायराइड ग्लैंड के फ्लक्चुएशन से भी आपको पिगमेंटेशन देखने को मिल सकता है, जिसमें melasma बोलते हैं जिसको, या झाई बोलते हैं। हार्मोनल इम्बैलेंसिंग के वजह से भी आपको ऐसा हो सकता है कि आपको पिगमेंटेशन देखने को मिले।
इसके अलावा स्ट्रेस है, आप नींद प्रॉपर नहीं ले रहे हैं, आप बहुत कंटिन्यू लैपटॉप या कंप्यूटर या मोबाइल का प्रयोग कर रहे हैं, इन सब के वजह से आपकी आंखों के नीचे जो है जो डार्क स्पॉट्स आ जाते हैं, आपकी आंखें थोड़ी गहरी सी गड्ढे में दिखने लगती हैं या आंखों के नीचे सूजन देखने को मिलने लग जाता है। कुछ ऐसी कंडीशन है कि लोगों में जेनेटिकली अंडर आई सर्कल देखने को मिलते हैं कि उनकी फैमिली हिस्ट्री है और उनमें भी अंडर आई सर्कल देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ पॉसिबल कॉज हैं जिनके वजह से आपके फेस पर या बॉडी के अन्य पार्ट पर भी इस तरह के अनइवन टोन देखने को मिल सकते हैं। आपको एक्ने हो सकता है, एक्ने के ख़त्म होने के बाद उसके स्कार या गड्ढे देखने को मिल सकते हैं, आंखों के नीचे एक रिंकल्स दिख सकती है, फाइन लाइन्स दिख सकते हैं, आंखों के नीचे कालापन देखने को मिल सकता है। ये इस तरह के सिम्टम आपको देखने को मिलते हैं। इसके कोई ऐसे स्पेसिफिक सिम्टम नहीं होते इन जनरल जिसको आप देख के इजीली समझ सकते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं कि अब हमें इसका सोल्यूशन क्या ढूंढना है। दोस्तों इसके लिए मैं आज आपको रिकमेंड करूंगी ओजीवा का एब्सोल्यूट इवन। ये देखिए दो ऐसे सीरम हैं जो आपके इन फेस रिलेटेड समस्याओं के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद हैं। अब मैं इंडिविजुअली एक एक के बारे में बताना शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ओजीवा का जो absolute even anti pigmentation face serum है इसके बारे में। ये एक प्लांट बेस्ड Face Serum है। इसमें दोस्तों जो क्वालिटी है ये आपके हर तरह के Blemishes को कम करने, रिंग साथ में जो एक अनइवन टोन है उसको कम करने, Blemishes वो किसी भी तरह के हो, चाहे वो melasma वाला Blemishes हो, लाइक आपको जो यहाँ पे झाइयाँ आ जाती है या नोज़ पे है या फोरहेड पे आपको आ, बहुत ज़्यादा Pigmentation है या लिप्स के आसपास जो Pigmentation है, हर तरह के Blemishes को कम करने में मदद करता है। दोस्तों इसके अंदर जो peony and bearberry extract है वो Hyper pigmentation को कम करने साथ ही साथ उसको प्रिवेंट करने में भी बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। दोस्तों ये आपके शरीर में अप टू 53% जो ये आपका फेस है उसमें अप टू 53% Pigmentation को रिड्यूस करने के लिए लाभप्रद है। दोस्तों इसके साथ साथ दोस्तों जो इसके अंदर तुलसी पड़ी हुई है, तुलसी आप जानते हैं एक बहुत ही अच्छी गुणकारी औषधि है। ये एक एंटी एजिंग काम करती है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा रिंकल, फाइन लाइंस दिख रहे हैं वो उसको कम करती है। आपके फेस पे अगर एक्ने स्कार है या एक्ने के जो गड्ढे बन गए हैं या उसकी वजह से छोटे छोटे स्कार बन गए हैं, वो उन सबको कम करने में भी बहुत ज़्यादा लाभप्रद है। इसके साथ साथ दोस्तों इसके अंदर कोई भी फ्रेग्रेंस यूज़ नहीं की गई है, ना ही इसमें कोई कलर या फिर कोई भी सिलिकॉन या कोई भी ऐसे चीज़ों का प्रयोग नहीं किया गया है जिससे आपके फेस पे कोई भी हार्म पहुंचने वाला हो। तो ये बहुत ही सेफ और हर्बल प्रोडक्ट है जिसको आप यूज़ करके अपने फेस संबंधित हर परेशानी को ठीक कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि हम इसका प्रयोग कैसे करें, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जानना। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फेस को अच्छे से धोना है, साफ करके सुखा लें, एक साफ स्वच्छ या तो हैंकी ले लें या टिश्यू पेपर से आप अपने फेस को सुखा लें। उसके बाद मैं आपको इसका डब्बा दिखाती हूँ अंदर से कि कैसा है। देखिए ये कुछ ऐसी बॉटल में आता है। आपको इसके मात्र दो से तीन जो है ड्रॉप या आप अकॉर्डिंगली थ्री टू फोर ले सकते हैं, लेकर आप अपने फेस पे अच्छे से स्लो हैंड से पूरे फेस पे लगा के जेंटली डैप करते हुए इसको छोड़ दें और दिन में दो बार इसका प्रयोग करेंगे तो आपको अपने चेहरे पे बहुत अच्छा ग्लो और डिफरेंस देखने को मिलेगा कि पहले जो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड डार्क दिखती थी, जो आपके स्कार दिख रहे थे, जो अनइवन टोन था, जो रिंकल दिख रहे थे, वो सारी चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ड्रेस्टिक चेंज देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे ओजीवा का जो absolute even anti pigmentation under eye serum के बारे में। ये देखें, ये एक बहुत ही अच्छा Under Eye Serum है। जिन लोगों के आंखों के नीचे काला, आंखों के नीचे सूजन, गड्ढा दिखना, रिंकल्स दिखना या हल्की फाइन लाइंस देखने को मिलती है, उन सभी के लिए एक बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। दोस्तों बात कर लेते हैं दोस्तों अब इसके भी कंटेंट के बारे में कि इनके अंदर क्या-क्या चीज़ें पड़ी हैं और वो आपके लिए किन-किन एरियाज़ पे कैसा काम करता है। दोस्तों इसके अंदर भी तुलसी और किनुआ सीड्स के एक्सट्रैक्ट पड़े हुए हैं जो आपकी आंखों के नीचे के जो डार्क स्पॉट हैं या डार्क सर्कल हैं, साथ में जो पफीनेस है उसको कम करने में मदद करता है। दोस्तों नेक्स्ट इसमें जो लिली एंड लिकोराइस ऑयल पड़ा हुआ है, ये आपके आंखों के नीचे के जो फाइन लाइंस देखने को मिल रहे हैं, आंखों के आसपास रिंकल्स बन गए हैं, इन सबको कम करने में ये बहुत ज़्यादा मददगार है। सिमिलरली जो मैंने Face Serum बताया था, इसके अंदर भी कोई भी सिंथेटिक, कोई भी फ्रेगरेंस, किसी भी केमिकल का प्रयोग नहीं किया गया है, कोई भी डाइस का प्रयोग नहीं किया गया है। तो ये बहुत ही सेफ और हर्बल प्रोडक्ट है जिससे आप यूज़ करके अपनी आंखों के आसपास की जो भी समस्या है उसके लिए इसका आप प्रयोग कर सकते हैं। दोस्तों अब हम इसके बारे में भी बात कर लेते हैं कि इसका प्रयोग आपको कैसे करना है। जो Under Eye Serum वाला है, इसको भी सेम Face Serum की जैसे ही आपको लेना है। इसके फेस को पहले से अच्छे से वॉश कर लें और फेस को अच्छे से सुखा लें। इसकी भी आपको तीन से चार ड्रॉप लेनी है और आपको आँखों के नीचे पूरा आईज लेते हुए हल्के हाथ से इससे जेंटली मसाज करनी है। और मसाज जब आप कर लें तो आपको तब तक उसकी मसाज करनी जब तक ये पूरा आपके स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए या जज्ब ना हो जाए। जब अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए आप उसको छोड़ दें। दिन में एक बार इसका प्रयोग करना है और मैं पर्सनली आपको रिकमेंड करूँगी कि आप इसको रात में लगा के सोएं ताकि पूरी रात ही अच्छे से एब्जॉर्ब हो आपके स्किन में और ताकि इसका आप बेस्ट रिजल्ट पा सकें। अब मैं बात कर लेती हूँ कि आप इन सबको परचेज़ कहाँ से कर सकते हैं। आप जो है ओजीवा की वेबसाइट से इसको परचेज़ कर सकते हैं। बाकी जिन भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं उन सारे के वेब, जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रही हूँ, आप उसको चेकआउट ज़रूर करें, ज़रूर प्रयोग करें दोस्तों इसका। इसको आपको लगाने के बाद सच में बहुत ही अच्छा डिफरेंस देखने को वाला है। तो आशा करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.